आज बनाएंगे संतरे की कैन्डी। इन्हें कम्पट भी कहते हैं। आपने इन्हें बचपन में ज़रूर खाया होगा। इसे चूस के भी खाते हैं और कटर कटर करके भी। डॉट कॉम में आपका स्वागत है। तो शुरू करते हैं। ये एक कीनू ले लिया है, संतरे भी ले सकते हैं आप, लेकिन इस समय कीनू बहुत ज़्यादा है मार्केट में, तो ये ले लिया। और ये थोड़ा बड़े साइज का है, 300 ग्राम का। इसमें आधा कप जूस निकल आया। अब गैस पर काम करते हैं। तो ये एक कढ़ाई ले ली, ये आधा कप जूस कढ़ाई में डाल दीजिए और डेढ़ कप चीनी, वज़न में 300 ग्राम। फ्लेम ऑन। अब इसे चलाते हुए कुक करते हैं। अभी आप फ्लेम को मीडियम हाई रखिए और चीनी घुलने तक कुक कर लीजिए। इसे कुक होते हुए चार मिनट हो गए, इसमें झाग बनने लगे हैं और चीनी घुल गई है। अब फ्लेम को मीडियम कर लीजिए और इसे लगातार चलाते हुए कुक कीजिए। देखिए इसमें अच्छे से झाग बन रहे हैं इसका, लेकिन कलर बहुत हल्का है और हमें कैन्डी में ऑरेंज कलर चाहिए, तो इसमें थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर मिला लीजिए। तो ये देखिए चम्मच पे मैंने जरा सा छिड़का है, बहुत ही कम, आधा पिंच से भी आधा। ये ड्राई फ्रूट कलर है, आप लिक्विड भी ले सकते हैं। ध्यान रहे कलर बहुत कम मिलाना है। इसको लगातार चलाते हुए कुक करना है, छोड़ना नहीं है। इसे पाँच मिनट और कुक किया और देखिए ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। मीडियम फ्लेम पर कुक कर रहे हैं। और ये संतरे की कैन्डी बनाने के लिए आप पीतल की, एल्युमिनियम की या फिर लोहे की कढ़ाई बिल्कुल मत लीजिए। इसे आप नॉन स्टिक में या स्टील की कढ़ाई में या फिर हार्ड एनोडाइज्ड कढ़ाई में कुक कीजिए। और अब इसे चेक भी करना शुरू करते हैं। तो एक प्याली में पानी भरकर ले लीजिए और थोड़ा सा सिरप इसमें टपकाइए। इसे चलाने का बराबर ध्यान रखिए, छोड़ना नहीं है, इसे चलाते रहना है। फ्लेम धीमी करके इसको चेक कर लेते हैं। हाँ, अभी इसमें बहुत कमी है, बिल्कुल लूज है ये चाशनी। बार-बार हम इसे चेक करते रहेंगे, हर एक दो मिनट में चेक करना है। देखिए अभी ये खिंच रहा है, अब ये परफेक्ट नहीं है, थोड़ा सा और कुक करते हैं, फिर से चेक करते हैं। देखिए ये टूट रही है एकदम से, यानी अब ये परफेक्ट कुक हो गई। फ्लेम बंद कर दीजिए तुरंत, ज़्यादा बिल्कुल नहीं कुक करनी। चीनी घुलने के बाद इसे मैंने पंद्रह मिनट कुक किया है और अब इसे फटाफट मोल्ड में डाल दीजिए। सिरप को चम्मच से जल्दी जल्दी मोल्ड में डालते जाइए, इसको ठंडा नहीं करना है वरना ये कढ़ाई में ही सेट हो जाएगा। ये चॉकलेट मोल्ड है, अगर आसपास नहीं मिले तो आप इसे ऑनलाइन ले लीजिए। और आधा आधा मोल्ड भर रहे हैं, कैन्डी थोड़ी सी पतली बनेगी, आप पूरा मोल्ड भी भर सकते हैं। एक एक चम्मच डाल रही हूँ मैं। ये मोल्ड भर गया, दूसरा ले लेते हैं। ये दोनों मोल्ड भर गए, अब इन्हें सेट होने के लिए छोड़ दीजिए। इन्हें रखे हुए बीस मिनट हो गए हैं और ये सेट हो गए, एकदम ड्राई हो गए। तो अब इन्हें मोल्ड से निकालते हैं।
कितनी बढ़िया बनी है, बहुत ही अच्छी कैन्डी बनी है, एकदम ड्राई। आवाज़ से ही पता लग रहा होगा कितने अच्छे से सेट हुई हैं ये। और अब दूसरा वाला मोल्ड भी खाली कर लेते हैं। संतरे की कैन्डी बनकर तैयार है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत मज़ेदार बनी है। आप इन्हें बनाकर ज़रूर खाइए, आपके बचपन की यादें पूरी ताज़ा हो जाएंगी। और इनका बनाना आसान है, लेकिन जब चीनी घुल जाए जूस में और उसमें थोड़े झाग आने लगे, आप उसे चलाते हुए दो तीन मिनट कुक कीजिए। इसके बाद चेक करना चालू कर दीजिए। पानी में एक दो ड्रॉप चाशनी की डालते रहिए और उसे ठंडा होने के बाद तोड़ कर देखिए। जब तक उसमें तार खिंच रहा है, जब तक चाशनी खिंच रही है, तब तक वो तैयार नहीं है। जैसे ही चाशनी टूटने लगेगी, एकदम तैयार है, तुरंत गैस बंद कीजिए और उस चाशनी को, जो सिरप है, मोल्ड में तुरंत गरम-गरम डाल दीजिए। बहुत ही अच्छी कैन्डी बनकर तैयार होंगी।
इन्हें किसी एयर टाइट कंटेनर या इस तरह की पॉलीथीन में रख दीजिए, नहीं तो इनमें नमी आ सकती है।
तो आप इन्हें ज़रूर बनाइए, खाइए और बताइए कैसी लगी। और ये भी बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है। अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी नई रेसिपीज के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। शेयर और लाइक भी कर दीजिए।